हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग सब बढ़िया ही होंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मारुति सुजुकी dzire 2020 फेसलिफ्ट की एक छोटी सी प्रॉब्लम के बारे में, जो आजकल काफ़ी लोगों से मुझे सुनने में आ रही है और काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि भाई इसका क्या मतलब है, इस प्रॉब्लम का जो इसमें एमआईडी में हमारे में काफ़ी सारे इंडिकेटर्स होते हैं। ये देखिए, जैसे ही हम इग्निशन को ऑन करते हैं तो काफ़ी सारी लाइटें जलती हैं, जिसमें कि बाकी सारी लाइटें तो कॉमन है और उनके बारे में आपको पता भी होगा, बट कुछ लाइटें ऐसी हैं जो वार्निंग आपको देती हैं जब आपकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम होती है। तो आज हम बात करने वाले हैं जो आपकी गाड़ी की एमआईडी में की का जो साइन आता है। ये देखिए, जैसे हम इग्निशन को ऑन करते हैं तो यहाँ पे ये देखिए, ये एक की का साइन आता है और कुछ ही सेकंड बाद ये चला जाता है। बट कुछ लोगों की गाड़ी में ये की का साइन परमानेंटली ऑन रहता है या थोड़ी थोड़ी देर बाद ऑन हो जाता है। तो ये किस वजह से होता है दोस्तों? ये की का जो साइन है ये होता है जैसे हमारी सबसे पहले कब आता है ये? सबसे पहले तो ये आता है जब हम अपना इग्निशन ऑन करते हैं और दो तीन सेकंड में ये चला जाता है। उसके बाद सेकंड रीज़न इसका क्या है, की का जो साइन है इसमें, इसका एमआईडी में शो होने का रीज़न क्या है? या तो हम अपनी गाड़ी में कोई भी डुप्लीकेट की लगाते हैं, जैसे कि हम आफ्टर मार्केट अपना फ्लिप की बनवा लेते हैं या किसी और चाबी को अपनी गाड़ी में लगाते हैं, तो इग्निशन तो ऑन हो जाता है बट वो की का साइन रह जाता है। उसका मतलब क्या है कि आपकी गाड़ी से वो की मैच नहीं हो रही है। और अगर हम डुप्लीकेट की लगाते हैं तब तो मैच हो ही नहीं रही है, बट अगर हम ओरिजिनल की लगा रहे हैं उसके बावजूद भी ये लाइट आ रही है तो उसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। इसमें दो रीज़न हो सकते हैं। आजकल गाड़ियों में सेंसर का सबसे ज़्यादा काम होता है और आपको पता भी होगा, जैसे ये जो हमारी चाबी है, इस चाबी के अंदर एक सेंसर होता है जो आपकी गाड़ी से मैच करता है और तब आपकी गाड़ी स्टार्ट होती है। कई बार क्या होता है, हम डुप्लीकेट की लगाते हैं तो इस चाबी के अंदर जो सेंसर है वो गाड़ी से मैच नहीं कर पाता, इस वजह से ये यहाँ पे जो लाइट आती है वो जलती है। बट अगर ओरिजिनल की है और उसके बावजूद भी ये आ रहा है तो उसके दो रीज़न हो सकते हैं। या तो आपकी जो चाबी है उसका ओरिजिनल चाबी जो है उसका सेंसर ख़राब हो गया है या उसका कुछ ना कुछ उसमें प्रॉब्लम आई है, तो वो आप सेंसर को या तो दोबारा से रीप्रोग्राम करवा सकते हैं या फिर उस सेंसर को चेंज करवा सकते हैं अगर आपकी गाड़ी नई है और सर्विस सेंटर में जाके इसको करवा सकते हैं। दूसरा रीज़न है आपकी गाड़ी का जो सेंसर है उसमें भी कुछ प्रॉब्लम हो सकती है जिसकी वजह से ये आपको light परमानेंटली ऑन दिख रही है। तो इसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। सबसे पहले तो आप अपनी की का सेंसर चेक करवाएँ कि आपकी की के सेंसर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो या तो रीप्रोग्राम होगा या आपकी चाबी के अंदर लगा होता है तो वो हिल गया होगा, वो ठीक से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। या फिर आपकी गाड़ी के अंदर जो सेंसर है चाबी का, वो या तो कुछ लूज़ हो गया है या फिर उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम आ गई है। आप उसको सर्विस सेंटर में जाके या तो रीप्रोग्राम करवा सकते हैं या फिर उसको चेंज करवा सकते हैं। तो ये कोई बहुत ही ज़्यादा नहीं है, तो आप इससे टेंशन फ्री रहिए। आप अपना सर्विस सेंटर में जाइए, वहाँ पे जाके प्रॉब्लम दिखाइए और इजीली आप इससे छुटकारा पा सकते हैं। आपका ये जो प्रॉब्लम है वो दूर हो सकती है, कोई आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो आपको कैसे लगी ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करें और सब्सक्राइब करें अपने भाई को। Thank you very much.